गुरुग्राम में स्पास सेंटर में एड में देह व्यापार का धंधा चल रहा था पता चला कि 1500 से 2000 रुपए में लड़कियां उपलब्ध कराई जाती हैं इस पर ग्राहक ने सौदा तै करने के बाद पुलिस टीम को इशारा कर दिया जिसके बाद पुलिस ने मौके पर रेड कर तीन युवतियों और स्पास सेंटर संचालकों को काबू कर लिया एक संचालक की पहचान मूल रूप से ओडिशा के रहने वाले गौतम के रूप में हुई जाए फिलहाल सरस्वती कूंज में रहता है झाल